अक्सर हमारे यहाँ पे घर पे ना जब भी हम केले बाज़ार से लाते हैं तो एक आध केले रह ही जाते तो इसमें काला सा पड़ने लगता है छिलके का ऊपर, तो इसे हम बेकार समझ के, वेस्ट समझ के फेंक देते। तो ये फेंकने से पहले आप इस रेसिपी को ज़रूर देखें। और हम चलिए आज ये दो पके हुए केले से, ज़्यादा पके हुए केले से आज ज़बरदस्त एक मीठा बना के तैयार करेंगे। चैनल पे पहले बार हो तो चैनल को लाइक करें, वीडियो में पहले बार हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर भी ज़रूर करें। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। हमने यहाँ पे इस रेसिपी को बनाने के लिए दो पके हुए केले ले लिया है। आप इसे ज़्यादा या कम भी कर सकते हैं, मीठा कम या ज़्यादा अकॉर्डिंग, अपना अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे इस केले का छिलका निकाल के हम छोटा-छोटा मीडियम साइज़ कट करते हुए मिक्सी जार में मिला देंगे और साथ ही साथ इसके अंदर में हम मिला देंगे गुड़। आप गुड़ का जगह में चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन हम इस रेसिपी को बहुत ज़्यादा हेल्दी तरीक़ा से बना रहे हैं, इसलिए हम इसमें गुड़ का इस्तेमाल करेंगे। गुड़ भी अपना अकॉर्डिंग आप कम या ज़्यादा ले सकते हो। और साथ ही में हम यहाँ पे मिला देंगे इलायची का अंदर का सीड्स तोड़ते हुए। अगर आपका पास पाउडर हो तो मिला लेना। और साथ ही साथ हम यहाँ पे ले रहे हैं एक छोटा कटोरा आटा। आप आटा का जगह में मैदा या तो सूजी या तो फिर चावल का आटा का भी इस्तेमाल कर सकते हो। हम बहुत ज़्यादा हेल्दी तरीक़ा से बनाएंगे, इसलिए हमने यहाँ पे आटा का इस्तेमाल किया है। और साथ ही साथ इसके अंदर में मिला देंगे एक कटोरी यहाँ पे दूध, फुल मलाई वाली दूध है ये, और एक साथ नहीं मिलाएंगे, थोड़ा-थोड़ा करते हुए मिलाएंगे। पहले हमने यहाँ पे आधा ही मिलाया और इसे अच्छे से तीन से चार बार मिक्सी को चला लेंगे। चार बार मिक्सी को हमने अच्छे से चलाते हुए इसका एक स्मूथ बैटर तैयार कर लिया है। बहुत ही ज़्यादा स्मूथ बैटर तैयार हुआ है यहाँ पे। और इसे कोई भी भगोना या तो कोई भी पतीले में हम इसे ट्रांसलेट कर देंगे। अभी यहाँ पे जो आटा का बैटर हमने तैयार किया है ये थोड़ी सी कंसिस्टेंसी पतली लग रही है, लेकिन जब ये सेट हो जाएगा ना तो ये अपने आप ही ये गाढ़ा होते ही जाएगा। अभी थोड़ी सी पतली दिख रही है। हमने एक भगोना में इस सारे बैटर को निकाल दिया है। अब इसे हम सेट होने देंगे। उससे पहले हम इसमें मिला देंगे थोड़ा सा यहाँ पे सौंफ। सौंफ से जो है ये रेसिपी का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। और यहाँ पे मनपसंद का मैंने ड्राई फ्रूट लिया है, चॉप करके, बारीक चॉप करके, और इसे भी मिलाते हुए अच्छे से फेंट लेंगे। तो कंटिन्यू इसे फेंटते हुए हम इसे कम से कम पंद्रह से बीस मिनट जो है ढकते हुए इसे सेट होने देंगे। जब तक कि हमारा ये आटा जो है फूल जाएगा। उससे पहले हम यहाँ पे मिलाएंगे वन चौथाई टीस्पून बराबर मीठा सोडा। इसे मिलाने के बाद भी अच्छे से मिक्सअप कर देंगे। और यहाँ पे हम कोई भी इनो या दही का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, इसीलिए हम यहाँ पे मीठा सोडा का इस्तेमाल कर रहे हैं। इससे हमारा रेसिपी जो है बहुत ही अच्छा फ्लॉपी बन के तैयार होगा। इसलिए बहुत ही अच्छा से एक, एक ही डायरेक्शन में फेंटने के बाद में अब बैटर को हम फाइनली 20 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देंगे। उससे पहले हम यहाँ पे ऑयल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। हमने यहाँ पे रिफाइंड ऑयल पहले से ही कढ़ाई में बिठाते हुए अच्छे से हीट कर लिया था। ऑयल ऑयल को जो है अच्छे से हीट होने के बाद में हम गैस का फ्लेम को लो रख देंगे और यहाँ पे हमारा आटे का बैटर रेडी हो चुका है। अब सेंटर में एक कलची से हम आटा को लेते हुए, बैटर को लेते हुए मिला देंगे हम। जी हाँ, इस एक बैटर से हम दो रेसिपी तैयार कर सकते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक मालपुआ बनाने के लिए बैटर को मिला दिया है। ऑयल को ऊपर से इस तरह से मिलाते हुए इसको अच्छे से फूलने तक वेट करेंगे। यहाँ पे मेरा आगे का निकालते हुए का क्लिप मिस हो गया था। यहाँ पे एक मालपुआ हमने छान के निकाल दिया है और यहाँ पे दूसरा रेसिपी के लिए हमने gulgula तैयार किया है। यह मीठा gulgula है। यहाँ पे बहुत लोग इसे मीठे पकौड़ा का नाम से जानते हैं। आप इसे क्या बोलते हैं कमेंट में ज़रूर बताना। बहुत लोग इसे गुलगुले बोलते हैं, बहुत लोग इसे मीठा पकौड़ा भी बोलते हैं। तो जब भी आपको मीठा खाने का मन करे, इस तरह से आप पके हुए केले से इस तरह से मीठा पकौड़ा बना सकते हैं। और होली तो पास में आ रहे हैं, होली के लिए इस तरह का मीठा बना के आप अपना परिवार और अपना रिश्तेदार को खुश कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा बनता है। इसके अंदर में बहुत सारे आपको फ्लेवर मिलेंगे। यहाँ पे केला का फ्लेवर, साथ ही में ड्राई फ्रूट बहुत सारा मिलाया है हमने और बहुत ही हेल्दी तरीक़ा से इसे बनाया है। और इस तरह से उलटते पुलटते छानते हुए हम इसे निकाल देंगे और टिश्यू पेपर रखते हुए इसे निकालेंगे। सबसे बड़ी बात है ये बहुत ज़्यादा ऑयल भी एब्जॉर्ब नहीं करता है। तो इसी तरह से हम दूसरा बेच भी यहाँ पे मिला देंगे और मिलाते हुए इसे भी हम छानते हुए निकाल देंगे। ये बहुत ही अच्छा लगता है खाने में, अंदर से सॉफ्ट और ड्राई फ्रूट से भरा हुआ और बनाना का फ्लेवर, साथ ही साथ यहाँ पे हेल्दी तरीका से हमने गुड़ मिलाते हुए इसे बनाया था और देखने में इसका लुक भी बहुत अच्छा आ रहा है। इसे ज़्यादा हाई फ्लेम में आप बनाओगे तो ये जल जाएगा और अंदर से कच्चा रह जाएगा। और यहाँ पे मीडियम टू लो फ्लेम रखते हुए इसे हम छानेंगे और यहाँ पे सारा गुलगुलिया जो है हमारा बनके रेडी है। अंदर से बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और बाहर से हल्का सा यहाँ पे कुरकुरा टाइप का ये बहुत ही अच्छा लुक में भी आ रहा था, खाने में भी बहुत अच्छा लग रहा था। होप कि आपने इस रेसिपी को एंजॉय किया होगा। आप लोग सभी को मेरा तरफ से विश you happy Holi और इस होली में आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। पसंद आए तो like share and subscribe my channel. Thanks for watching my video. Bye bye friends.